नश्रीन्स किचन में आपका स्वागत है आज हम चिकन तिक का बनाएंगे विद ग्रेवी अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले है यह हमने 400 ग्राम बॉनलेश चिकन लिया इसको पानी में डाल दिया है पीस यह और एक चमच नमक डालेंगे हम इसमें और आदे गंटे के लिए रख देंगे इसको मेरिनेट होने के लिए हमने चिकन का पानी निकाल दिया है नमक वाला और इसको अच्छे से दोलिया है अब हम इसको दुबारा मेरिनेट करेंगे इसके लिए हम इसमें डालेंगे आदा चमच न पाउडर, आदा चमच, कुटी हुई लाल मिर्च, एक चोताय चमच, जीरा, आदा चमच, गरम मसाला पाउडर, अब हम इसमें दो चमच दही डालेंगे, और इसको मिक्स करेंगे, इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, अब इसमें हम थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे, एक चुटकी, यह मिक्स कर लिया है, अब हम इसको आदा गंटे के लिए फ्रीज में रखेंगे, अब हम ग्रेवी तयार करेंगे, इसके लिए हम यह दो बड़े चमच ओल डालेंगे, एक मीडियम साइज प्यास चोग करी हमने डालेंगे, इसको लाइट ब्राउन हम भूलेंगे, यह हल्की सी लाइट ब्राउन होने लगी है, इसमें हम जवतरी डालेंगे, थोड़ी जी, एक चमच अद्रक लसन का पेश डालेंगे, एक मीडियम गूने क्या मीडिक करेंगे, एक कटी हुई हरी मीज डालेंगे, अब हम इसमें दन्या पाउडर डालेंगे, एक चमच, एक चमच हल्दी पाउडर, आदी चमच लाल मिर्च पाउडर, आदा चमच नमक, नमक और पेश आप अपने टैस्ट के मुताविक डाल सकते हैं, आदा चमच गरम मसाला पाउडर, जालेंगे, चार मीडियम साइज तमाटर पीस लिए, और इसमें एक हरी मिट्स पीस ही है, इसको डाल देंगे, और दूनेंगे, पांच मिन्ट, यह चिकन मेरी नेट हो गया है, इसमें हम दो चमच वरल डालेंगे, और मिक्स कर लेंगे, तबा गरम हो चुगा है, इसमें हम थोड़ा सा ओयल डालेंगे, एक चमच, और इसमें हम चिकन के पीस डालेंगे, अब हम इसको मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे, एक मिन बाद हम इसको फ्लेम कर देंगे, अब हमनी फिन को पलटेंगे, हमने 8 मिन फिन को एक साइड से पकाएंगे, दही का पानी फिशक बने लगाएं, एक बार हम इसको फ्लेट देंगे, सारे, एक साइड से ब्राउन हो गए हमारे ठिके, अब दूसरी साइड से हम फांच मिन पकाएंगे, थोड़ा सिलो फ्लेम कर लेंगे हम, यह दूसरी साइड से भी हो चुके हैं चिकन के पीर, अब हम इनको प्लेट में निकार लेंगे यह चिकन तिकका हमारा त्यार है और यह गल भी चुका है, हम इसको चाको से आपको तोड़ कर दिखाएंगे यह देखिए, यह गल गया है हमारा चिकन यह हमारा ग्रेवी मसाला बुन चुका है, यह इसका गी इसने गी छोड़ दिया है मसाले ने, अब हम इसमें पानी डालेंगे एक कटोरी पानी डाला है हमने इसमें, थोड़ा सा और पानी डालेंगे हम और इसको पकाएंगे यह पानी हमारा पक चुका है, अब हम इसमें मलाई डालेंगे, आदी कटोरी मलाई लिए हमने, इसको डाल देंगे, आप चाय तो जाद भी ले सकते हैं और इसको पकने देंगे, दो मिंट यह ग्रेवी हमारी तयार है, अब हम इसमें चिकन तिका मिलाएंगे करेंगे, यह हमारा चिकन तिका विद ग्रेवी तयार है, इसको उने चिकन डाल कर 1 मिन पका आ था, इसके उपर अब हम हम हरा दन्या डाल जींगे, और फलेम बन कर देंगे tarpur और डिश में निकालें यह चिकन तिकका विद्ग्रेवी तैयार है आप भी बनाएए और सबको खिलाएए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए